परक राश्यवालों ये खुशखबरी आपको रन पर मजबूर कर देगा दोस्तों क्योंकि ये खुशखबरी आपके जीवन की सबसे बड़ी खुशखबरी है क्योंकि अब आप सभी के ऊपर किस्मत महरबान हो चुका है और भाग्य का पूरा पूरा फल आप सभी को मिलने वाला है दोस्तों यश में धान के देवी माता लक्ष्मी आपकी राशिसे सातवें स्थान पर है भगवान शनी देव भी आपके कुंडली के दसवें स्थान पर है यानि कि दोस्तों अब आप सभी को एक तरफ धन्यवाद प्राप्त होने वाला है चारों तरफ से आपको ही खुशियां मिलने वाली है दोस्तों आप जहां पर जाएंगे वहीं पर आपको कामयावी प्राप्त होने वाली है चाहे कोई कुछ भी कर ले आपका कोई बात भी महंगा नहीं कर सकता है दोस्तों चाहे आप लिख कर रख लो प्यारे दोस्तों, दुश्मन के बाप को भी जुकना पड़ेगा, क्योंकि समय ही कुछ ऐसा चल रहा है कि प्यारे दोस्तों आपका बल्ले बल्ले होगा, गली महले में आपके ही नाम के चर्चे होंगे, लोग भी देखकर कहेंगे कि वह क्या नसी प्यार की मुसीबत का सामना किया है, जितने भी अपने दुख देखा है, वह प्यारे दोस्तों सभी आपके लिए यूँ समझ लो कि एक ऐसी परीक्षा की घड़ी था, जो कि प्यारे दोस्तों अब बीत चुका है, और इतनी कड़ी परीक्षा को पार करने के बाद आपकी क किसमत का सुनहरा दर्वाजा खुल चुका है, अब आप तरक्की के बहुत नस्दीक हैं, आप बस कुछ कदम ध्यान रखते हुए चलो, उसके बाद तुम्हारा गली मोहले में गुणगान होगा, प्यारे दोस्तों आपको बता दें कि यह समय आपकी कड़ी मेहनत का बड़ ही ध्यान से आपको चलना है, उसके बाद प्यारे दोस्तों, आप खुद ही अपनी किसमत का चमतकार देखोगे, और भगवान का आप शुक्रिया अदा करते हुए नहीं सकोगी, जी हाँ प्यारे दोस्तों, प्यारे दोस्तों, इतनी खुश खबरी आपको मिलने वाला है, साधारन बिलकुल मत समझाएगा, आपके अपकिसमत का हजार गुना तेज साथ मिलने वाला है, और प्यारे दोस्तों, आपके जितने सारे सपने थे, जो तूट कर बिखर रही थी, जिन चीजों का आप उमीद छोड़ चुके थे, अब उन चीजों से भी आपको जबरदस् कार्यकर्म को पूरे ध्यान से देखना होगा, क्योंकि आपको यह समय एक-एक कदम बहुत ही सोच समझ कर चलना ही कोई घलती बिलकुल भी नहीं करना है। जी हाँ, प्यारे दोस्तों तो प्यारे दोस्तों, इस बात का ध्यान रखते हुए इस जोतिष कार्यकर्म को अंत त प्रिवर्तन कुछ इस प्रकार से होंगे कि इन परिवर्तन की वजह से आपको एक नहीं दो नहीं बलकि पूरे पांच बड़ी खुश्खबरी मिलने वाला है वह भी बहुत बड़ी और तूफानी खबर होगा तो प्यारे दोस्तों आखिर इस परिवर्तन की वजह से आपके जीवन में कौन-कौन सा बड़ा परिवर्तन होने वाला है कौन-कौन सा बड़ा चमतकार होने वाला है इसके बारे में संपूर्ण सटीक जानकारी आपको बताने वाले हैं प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे किन-किन क्षेत्रों में आपको खुश्खबर पूरा अंत तक देखना जयोतिशकार्यक्रम को बिलकुल भी मिस मत करना नहीं तो बहुत पच्चता होगे। प्यारे दोस्तों, आज का जयोतिशकार्यक्रम बहुत खास और महत्वपूर्ण है। इसलिए शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखना प्यारे दोस्तों, आपकी समय की बरबादी नहीं होगा इस बात, कि मैं आपको गारंटी देता हूँ। प्यारे दोस्तों, मैं गीता का कसम खाकर कहता हूँ। जो भी बोलूँगा, 100% सत्य बोलूँगा। प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर आपके घर में यह एक देवता इस रूप में दस्तक देने वाले हैं। जी हाँ, प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आपके घर यह एक देवता इस रूप में आने वाला है। प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें। इस देवता के आने से आपकी घर की खुशियां दोगुनी हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दे यह देवता जब किसी व्यक्ति के घर में प्रवेश करते हैं तो उनका जीवन पूरी तरह से बदल जाता है और ऐसा ही कुछ अब आपके साथ होने वाला है अब आपका भी जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ लेकिन प्यारे दोस्तों, इस देवता का चरण आपके घर में पड़े उसके पहले आपको यह एक छोटा सा काम जरूर कर लेना है चाहिए प्यारे दोस्तों, यह एक छोटा सा काम कर लेने के बाद यह देवता आपसे बहुत अधिक परसन्न होंगे और आपका घर धन दौलत से भर देंगे तो प्यारे दोस्तों, वह कौन सा छोटा सा काम है जो आपको इस देवता का चरण आपके घर में पढ़ने से पहले उस काम को कर लेना चाहिए और यह देवता कौन है? किस रूप में यह देवता आपके घर में आने वाले हैं? इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको विस्तार से बताने वाले हैं इसलिए प्यारे दोस्तों कान लगाकर सभी बातों को ध्यान से सुनना प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपका बता दें ये देखा कोई और नहीं खुद प्रभुश्री राम का भक्ती हनुमान जी है और ये देवता अगले 24 घंटे के अंदर आपके घर आने वाले हैं जी हाँ प्यारे दोस्तों 24 घंटे के अंदर महाबली हनुमान जी का चरण आपके घर आने में पढ़ने वाला है इसलिए प्यारे दोस्तों अपने घर की साफ सफाई अच्छे से कर लीजिए घर का एक एक कोना अच्छे से साफ होना चाहिए जब घर का साफ सफाई अच्छे से हो जाएगा उसके बाद घर आंगन में गंगा जल का छिड़काव करें ऐसा करने से महाबली हनुमान जी आप से बहुत अधिक प्रसन्न होंगे और आपको संसार की सारी खुशियां मिले ऐसा वर्दान, महाबली हनुमान जी आपको प्रदान करेंगे उसके बाद प्यारे दोस्तों आपके जीवन में जो बड़ा चमतकार होगा उसे देखकर गाव मोहले के लोग देखकर दंग रह जाएंगे इस बात की गारंटी प्यारे दोस्तों धन की देवी माता लक्षमी की कृपा से आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा बस सोने से पहले यह एक चीज अपने साथ रख लेना प्यारे दोस्तों मैं गारंटी देता हूँ धन की देवी माता लक्षमी की कृपा से आपके घर में धन की बारिश होने लगेगा प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दें ये एक छोटी सी चीज आपका जिंदगी स्वर्ग जैसा सुन्दर बना देगा बस सोने से पहले ये एक चीज अपने साथ रख लेना फिर देखना आपके जीवन में जो बड़ा चमतकार होगा उससे आपका किस्मत सोने चांदी की तरह चमकने लगेगा प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दें इस समय अवधि में जो बड़ा बदलाव आपका कुंडली में होने वाला है उससे का जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा क्योंकि प्यारे दोस्तों आपके लिए बहुत खुबसूरत समय का निर्मान हो चुका है ये समय आपके लिए बहुत शांदार रहने वाला है ये समय कोई मामूली समय नहीं है प्यारे दोस्तों ये समय आपके लिए बहुत भाग्यशाली साबित होने वाला है क्योंकि प्यारे दोस्तों इस समय आपका कुंडली में जो शुबसमय का निर्मान हुआ है वह समय आपका जीवन के बहुत महत्वपूर्ण है और इसी लिए अब आपको इस समय अवधी में संसार की सारी खुशियां मिलने वाला है लेकिन प्यारे दोस्तों इस समय अवधी में आपको कोई भी ऐसा गलत कारे नहीं करना है जिससे भगवान को ठेस पहुँचे कोई भी ऐसा गलत फैसला नहीं लेना है जिसे भगवान आपसे नाराज हो जाए तो प्यारे दोस्तों कौन-कौन सी गलती करने से आपको बचाना है कौन-कौन सी विशेश सावधानी आपको बताता नहीं है और कौन-कौन सी विशेश बातों का आपको ध्यान रखना है इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको इस ज्योतिश कार्यक्रम में बताने वाले हैं इसलिए प्यारे दोस्तों ज्योतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखरी तक जरूर देखना क्योंकि प्यारे दोस्तों, आज स्पीड के माध्यम से जो महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं, उससे आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें इस समय भगवान जो समय आपको दे रहा है आपके लिए बहुत बढ़िया और खूबसूरत समय है इस समय अवधी में आप अपना किस्मत को चमका सकते हैं प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दे यह एक छोटी सी उपाय करके आप अपना भाग्य को बदल सकते हैं यह एक छोटा सा उपाय करके आप अपना जीवन को एक नया दिशा दे सकते हैं प्यारे दोस्तों, आपने बहुत सारे लोगों से यह बात सुना होगा कि इनसान की किस्मत में जो लिखा होता है वही मिलता है लेकिन प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे यह बातें 100% सत्य नहीं है क्योंकि प्यारे दोस्तों आप अपना किस्मत को आप अपने बलबूते पर बदल सकते हैं आप अपना मेहनत से अपना किस्मत को बदल सकते हैं, आप खुद से मेहनत करके आप अपना किस्मत को लिख सकते हैं, प्यारे दोस्तों, अगर आप अच्छे कर्म करेंगे, अगर आप अच्छे से मेहनत करेंगे, तो आपको हर वह चीज मिल जाएगा जो आपका नसीब में भ लेकिन अब आपको गरीबी में जीने की जरूरत नहीं है। अब आपका किस्मत बदलने वाला है क्योंकि प्यारे दोस्तों, आप अपने मेहनत के दम पर और अच्छे कर्म करके धन की देवी माता लक्षमी को प्रसंद कर चुके हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों, अब आपका किस्मत पूरी तरह से बदलने वाला है। आपका जीवन स्वर्ग जैसा सुन्दर होने वाला है। अब आपके जीवन की सारी समस्याएं खत्म होने वाला है। लेकिन प्यारे दोस्तों, सोने से पहले यह एक चीज आपको अपने साथ रख लेना है, जो आगे इस जियोतिश कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। फिर देखना प्यारे दोस्तों, आपका जीवन कैसे बदलता है। प्यारे दोस्तों, दुनिया की सबसे बड़ी खुश खबरी आपके जीवन में दस्तक देने। प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दे। हर एक व्यक्ति का सपना होता है कि उनके पास बहुत ज्यादा धन दौलत हो। गाड़ी बंगला हो, कृपया पैसा हो, ताकि हमारे जीवन की सारी जरूरतें पूरा हो सकें। तो प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दे। अब आपका कुंडली में जो बदलाव होने वाला है, उसे देखकर आपका घर परिवार हैरान हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, ऐसा बदलाव होगा कि देखकर आपको अपनी आँखों पर यकीन नहीं होगा। प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, धन की देवी माता लक्षमी की कृपा द्रिष्टी आपके उपर पड़ चुका है। साथ ही प्यारे दोस्तों, धन का देवता भगवान कुबेर महाराज जी आपके उपर महरबान हो चुके हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों, अब आपको चारों तरफ से खुश्खबरी ही खुश्खबरी मिलने वाला है। एक तरफ धन की देवी माता, लक्षमी की कृपा से आपको धन, दौलत, गाड़ी, बंगला, सब कुछ मिलने वाला है। वहीं दूसरी तरफ से धन का देवता, भगवान कुबेर महराज जी के आशीरवाद, आपको करोडों का संपत्ती हाथ लगने वाला है। ऐसा चमतकार अब आपके जीवन में होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपकी जीवन की सारी समस्याएं अब एक जटके में खत्म हो जाएंगा। प्यारे दोस्तों, अब आप सिहासन पर बैठने की तैयारी कर सकते हो, क्योंकि अब आपको राजा बनने से दुनिया का कोई भी ताकत रोक नहीं सकता है। अब आप ही राजा बनने वाले हो, जी हाँ प्यारे दोस्तों, आप बिलकुल सही सुन रही हैं। अब अपने गाम वो मोहले का राजा बनने वाले हैं, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपके पास किसी भी चीज की कमी अब नहीं होगा। आप जिस चीज पर हाथ रख देंगे वह चीज आपका हो जाएगा इतनी बड़ी कामयाभी अब आपको मिलने वाला है जिससे आपके आस पडोस के लोग भी कहेंगे वाह, क्या नसीब है आपका काश ऐसा नसीब हमारा भी होता प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दे अब चैट और पट दोनों आपकी होगी कहने का मतलब ये है कि अब आपको करोडों की खुशियां मिलने वाला है लेकिन प्यारे दोस्तों ध्यान रहे सोने से पहले अपने बिस्तर के नीचे या फिर अपनी जेब में पांच मूं के दाने और एक हल्दी का टुकडा अवश्य रख ले तभी जो है प्यारे दोस्तों आपका जीवन में परिवर्तन देखने को मिलेगा आपका जीवन में बदलाव देखने को मिलेगा प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे आप कभी सपने में भी नहीं सोचा होंगे इतनी बड़ी और भयंकर काम्याबी आपको मिलेगा प्यारे दोस्तों आप अपने जीवन में जो कश्ट जेले हैं उसका परिणाम अब आपको मिलने वाला है तथा अब आपको मेहनत का फल मिलने वाला है और आपका जीवन पूरी तरह से बदलने वाला है प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे तक यहे एक चीज किसी को मत देना चाहे कोई कितना भी गिर गिर आए, परन्तु यहे एक चीज किसी को मत देना वरना प्यारे दोस्तों, आपका पूरा जिंदगी बरबाद हो जाएगा प्यारे दोस्तों, दो वक्त की खाना भी नसीब नहीं होगा ऐसा भयंकर कंगाली आपके घर में आ जाएगा प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें आपका पूरा घर परिवार भूख से तड़पने लगेंगे ऐसा दिन आपको देखना पड़ सकता है इसलिए प्यारे दोस्तों अगले 24 घंटे तक हो जाईए सावधान और यह एक चीज किसी को मत देना वरना प्यारे दोस्तों आपकी घर की लक्षमी आपसे क्रोधित हो जाएगी आपके घर की लक्षमी आपसे रूठ जाएगी और यह बात तो आपको पता ही होगा जब किसी व्यक्ती के उपर धन की देवी माता लक्षमी क्रोधित हो जाती है तो उनका जीवन में तरह तरह की परिशानी आने लगता है चारों तरफ से दुखों का पहाड तूट पड़ता है पूरा घर परिवार का लोग कंगाल हो जाता है इसलिए प्यारे दोस्तों, मैं आपसे हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ अगर आप अपना परिवार को सही सलामत देखना चाहते हैं अगर आप चाहते हैं आपके परिवार में कोई भी ऐसा परिशानी ना आए तो इस ज्योतिश कार्यक्रम को पूरा अंथ तक देखना और यह एक चीज किसी को मत देना प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे आप बहुत दयालू इंसान हैं इसीलिए आपको मैं सतर्क कर रहा हूँ प्यारे दोस्तों आपके दर्वाजे पर कोई भी व्यक्ति कुछ मांगने के लिए आ जाते हैं तो आप उसे खाली हाथ कभी नहीं जाने देते हैं आप अपने हिसाब से उस व्यक्ति का मदद जरूर करते हैं लेकिन प्यारे दोस्तों भलाई करने का नतीजा आपके उपर भारी पढ़ने वाला है अगर यह एक चीज किसी व्यक्ति को दान में दे देते हैं प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे दान धर्म करने से हमें पुन्य की प्राप्ति होता है हमें भगवान से सीधा आशीरवाद प्राप्त होता है लेकिन प्यारे दोस्तों आपका कुंडली में कुछ ऐसा योग का निर्मान हुआ है जिसके वजह से अगर आप इस समय अवधी में यह एक छोटा सा चीज किसी व्यक्ति को दान में देते हैं, तो भगवान आपसे क्रोधित हो जाएंगे, भगवान आपसे रुष्ठ हो जाएंगे, इसलिए प्यारे दोस्तों, इस समय आपको यह एक चीज किसी को देखकर भलाई करने के चक्कर में अपना ही पैर पर कुलहाडी मारना प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, भलाई करने के चक्कर में आपसे बहुत बड़ा पाप हो सकता है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपका कुंडली में एक ऐसा महा संयोग का निर्मान हुआ जिससे आपके जीवन में बहुत बड़ा उलट फेर होने वाला है, आपका जीवन में बहुत बड़ा भयंकर बदलाव होने वाला है, तथा आपकी जीवन की साड़े साती खत्म होने वाला है। लेकिन प्यारे दोस्तों, आपको कुछ विशेश बातों का ध्यान रखना होगा। कुछ विशेश सावधानी आपको बरतनी होगी, जो इस जोतिश कार्यक्रम के माध्यम से आपको बताने वाले हैं। साथ ही प्यारे दोस्तों, किसी भी बाहरी व्यक्ति को अगले 24 घंटे तक यह एक छोटा सा चीज मत देना। प्यारे दोस्तों, जोतिश कार्यक्रम को बनाने में बहुत महनत लगा है। आपकी जिन्दगी बरबाद होने से रोक देगा। क्योंकि प्यारे दोस्तों, अगर यह जोतिश कार्यक्रम नहीं बनता, तो आप जाने अंजाने में यह गलती कर बैठते और यह एक चीज किसी भी व्यक्ति को दान में दे देते। उसके बाद आपसे धन की देवी माता लक्षमी क्रोधित हो जाती। धन की देवी माता लक्ष्मी आपसे नाराज हो जाती और यह बात तो आपको पता ही होगा जब किसी व्यक्ती से धन की देवी माता लक्ष्मी रूठ जाती है तो उसका जीवन पूरी तरह से बरबाद हो जाता है उसके पास धन दौलत से जुड़ी समस्या देखने को मिलने लगता है वह व्यक्ति कितना भी कमाता है लेकिन फिर भी उसके पास पैसों का कमी हमेशा लगा रहता है एक सास तक से आप पैसा कमा कर लाते हैं दूसरी तरफ से चला जाता है आपके पास बिलकुल भी पैसा नहीं टिकता है और आप गरीबी के दलदल में फंसते चले जाते हैं लेकिन प्यारे दोस्तों अब इन सब बातों से आपको बिलकुल भी परेशान नहीं होना है क्योंकि प्यारे दोस्तों सही समय पर यह जयोतिश कार्यक्रम आपको मिल चुका है और इस जयोतिश कार्यक्रम में आपको कुछ ऐसा विशेश जानकारी देने वाले हैं, जिससे आप अपना जीवन को पूरी तरह से बदल सकते हैं, आप अपना जीवन को सूरज की तरह चमका सकते हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों, अभी तक आप इस ज्योतिश कार्यक्रम को अगर लाइक नहीं किये हैं, तो इस ज्योतिश कार्यक्रम को लाइक जरूर कर दें, और कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से तीन बार जय माता दी. जय माता दी अवश्य लिखें, माता लक्षमी की विशेश क्रिपा आपके और आपके पूरे परिवार के उपर हमेशा बना रहेगा. साथ ही प्यारे दोस्तों, आपसे हाथ जोड़ कर विनती करता हूं। अगर अभी तक आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस चैनल के साथ जुड़ जाए। प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता आपके ऊपर भगवान शनिदेव महाराज आपके ऊपर महरबान हो चुके हैं भगवान शनिदेव महाराज अब आपका बंध किस्मत का ताला खोलेंगे भगवान शनिदेव महाराज की शुरुवात से अब आपका सभी बिगड़े काम बन जाएंगे ऐसा चमतकार अब आपक जीवन में होने वाला है। लेकिन प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर कोई भी व्यक्ती आपसे दूध मांगे तो किसी को मत देना, क्योंकि प्यारे दोस्तों, दूध का संबंध सीधा मातालक्ष्मी से है, और मातालक्ष्मी आज आज आपके घर आने वाली है माता लक्षमी आज आपके घर दस्तक देने वाली है और आपको बहुत बड़ी-बड़ी खुश्खबरी देने वाली है प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें अब आपका जीवन पहले जैसा बिलकुल भी नहीं रहेगा अब आपका जीवन पहले से हजार गुना तेज चमकेगा प्यारे दोस्तों, आज का ज्योतिश कार्यक्रम बेहत खास और महत्वपूर्ण है प्यारे दोस्तों, यह ज्योतिश कार्यक्रम आपका जिंदगी पूरी तरह से बदल कर रख देगा प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दे यह ज्योतिश कार्यक्रम आपका जीवन में बहुत बड़ा चमतकार लेकर आने वाला है प्यारे दोस्तों, अब आपकी हर एक मनोकामना पूरी होगी और आपके उपर धन की देवी माता लक्षमी की कृपा हमेशा बनी रहेगी प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें आज इस जियोतिश कार्यक्रम के माध्यम से जो महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताने वाली है सुनकर आपका दिमाग हिल जाएगा इसलिए प्यारे दोस्तों, इस बात को हलके में मत लेना प्यारे दोस्तों, आज एक बहुत गंभीर विशय पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं जी हाँ, प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें आपकी गरीबी और कंगाली का सबसे बड़ा कारण यह एक चीज है जी हाँ, प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं आपके घर में पड़ा है यह एक चीज, जिस वजह से प्यारे दोस्तों, आप अपना जीवन गरीबी में व्यतीत कर रहे हैं प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें आपके घर में पड़ी हुई एक चीज आपको लगातार बरबाद कर रहा है प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दे जिस दिन आप यह एक चीज आप अपने घर से निकाल कर फेंक देंगे उसी दिन से आपका जीवन बदल जाएगा उसी दिन से आपका गरीबी का नाम और निशान मिट जाएगा इस बात की फुल गारंटी है प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दे इस चीज का प्रभाव आपके जीवन में इतना ज्यादा है कि आपकी मानसिक्ता को भी प्रभावित कर रही है प्यारे दोस्तों, इसका प्रमाण ये है कि आप हर छोटी बात पर क्रोधित हो जाते हैं छोटी छोटी बातों पर आप बहुत ज्यादा गुस्सा करने लग जाते हैं और कभी कभी आप अपने जिस कार्यों के बारे में सोचते हैं कि यह काम हम को करना है उस काम को छोड़कर दूसरा काम करने लग जाते हैं जो काम आपके लिए बहुत ज्यादा important होता है उस काम को छोड़कर आप दूसरा काम करने लग जाते हैं जो काम आपके लिए बिल्कुल भी जरूरी नहीं होता है उस काम में आप अपना समय बरबाद करने लग जाते हैं जो आपका महत्वपूर्ण काम होता है जो आपका असली काम होता है जिस काम को आपको करने से फाइदा हो सकता है उस काम को करना ही भूल जाते हैं और कभी कभी आपके साथ ऐसा भी होने लगता है कि अचानक आपको बहुत ज्यादा बेचैनी महसूस होता है अचानक आपके मन में बहुत बुरा-बुरा खयाल आने लगता है आपके मन में बेचैनी सी होने लगती है आपको बहुत ज्यादा घबराहट होने लगता है और भी तमाम प्रकार की हरकतें आप करने लग जाते हैं और इन सभी परेशानियों का जड़ आपकी घर में रखी यह एक चीज है जिस वजह से आपके जीवन में यह तमाम प्रकार की परेशानियां देखने को मिल रहा है लेकिन प्यारे दोस्तों अब आपको बिलकुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है अब आपको बिलकुल भी परेशान नहीं होना है क्योंकि प्यारे दोस्तों इस ज्योतिश कारेक्रम के माध्यम से कुछ ऐसा महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं जिसे जानकर आप अपना जीवन को पूरी तरह से बदल सकते हैं। लेकिन सबसे पहले, मैं आप लोगों से दोनों हाथ जोड़ कर निवेधन करता हूँ। आप लोगों से विनती करता हूँ। अगर अभी तक आप लोग इस जोतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किये हैं, तो इस जोतिश कार्यक्रम को एक लाइक जरूर कर दें। साथ ही प्यारे दोस्तों, इस चैनल को सबस्क्राइब करके हमारे इस चैनल के साथ जुड़ जाए। प्यारे दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से आपको बहुत गुप्त और महत्वपूर्ण जानकारी बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, ऐसा गुप्त जानकारी आपको कोई नहीं बताएगा। इसलिए प्यारे दोस्तों, पूरा ज्योतिश कार्यक्रम आखिरी तक देखना और सबसे जरूरी बात दिमाग शांत करके पूरा ज्योतिश कार्यक्रम अकेले में देखना प्यारे दोस्तों, आपके जीवन में जो भी घटनाएं हो रही है, जो भी आपको परेशानी हो रही है इसका सबसे बड़ा मुख्य कारण यह एक चीज है और यह चीज आपके घर में पड़ा है तो प्यारे दोस्तों आखिर यह चीज आपके घर में कहां से आई है कैसे आपके घर में यह चीज आई ये सोचने की विशय है तो प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दें इसका दो मुख्य कारण है सबसे पहले कारण आपका घर, परिवार का कोई सदस्य इस नाम के व्यक्ति से कुछ चीज मांग कर अपने घर में लाया होगा उस समय इस नाम के व्यक्ति ने यह एक चीज उसी सामान के साथ मिला कर दे दिया होगा जिससे यह चीज आपके घर में आ गई होगी और इस बारे में आपको जरा भी भनक तक नहीं लगा होगा क्योंकि प्यारे दोस्तों इस नाम का व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है और आप इस बात से पूरी तरह से अंजान है दूसरा कारण यह हो सकता है कि कोई साधु बाबा आपके घर आए भिक्षा के लिए पधारे होंगे और आप उन्हें बिना भिक्षा दिये वापस लोटा दिये होंगे जिसके वजह से साधु बाबा आपसे बहुत ज्यादा क्रोधित हो गए होंगे बहुत ज्यादा आपसे नाराज हो गए होंगे और जादू टोना करके आपके घर में यह एक चीज फेंग दिया होगा जिस वजह से आपके जीवन में यह तमाम प्रकार की परेशानियां देखने को मिल रहा है तो प्यारे दोस्तों, इन सभी परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए आपको यह दो काम करना होगा प्यारे दोस्तों, अगर आप अपना जीवन से गरीबी हमेशा हमेशा के लिए हटाना चाहते हैं तो आपको यह दो काम हर हाल में करना होगा तब ही जो है प्यारे दोस्तों, आपकी जीवन की गरीबी समाप्द होगा प्यारे दोस्तों, सबसे पहले काम आपको अपने घर आंगन में गंगा जल का छिड़काव करना है और ध्यान रहे, गंगा जल का छिड़काव करते समय आपको ओम नमह शिवाय का जाप अवश्य करना है और उसके बाद शाम के समय में हनुमान जी के मंदिर में जाकर गाय की शुद्ध घी का दीपक जलाएं ऐसा करने से आपका जीवन में अचानक बहुत बड़ा चमतकार होगा और आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा आपका जीवन का सारा दुख दर्द जड़ से खत्म हो जाएगा प्यारे दोस्तों मंगल ग्रह का परिवर्तन होने वाला है जिसका प्रभाव आपके जीवन के हर एक क्षेत्र पर पढ़ने वाला है जी हां प्यारे दोस्तों आप बिलकुल सही सुन रहे हैं इसका असर धन दौलत से लेकर व्यापार नौकरी और स्वास्थय पर भी देखने को मिलेगा इसलिए प्यारे दोस्तों आपके सामने हाथ जोडता हूँ समय रहते सावधान हो जाईए और अगले साथ दिनों के अंदर भूल कर भी यह गलतियां मत करना वरना प्यारे दोस्तों आपका पूरा जिंदगी बरबाद हो जाएगा प्यारे दोस्तों अगले साथ दिनों तक इन सभी चीजों से आपको बहुत ज्यादा सतर्क रहना होगा प्यारे दोस्तों अगले साथ दिनों तक आपको कौन-कौन सी सावधानी बरतनी है और कौन-कौन सा विशेश बातों का ध्यान रखना है। इन सभी के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे और संपूर्ण जानकारी ग्रह गोचर के आधार पर संतो परसेंट सटीक बताने वाले हैं। साथ ही प्यारे दोस्तों आपको कुछ ऐसा महत्व पूर्ण जानकारी बताने वाले हैं जिसे जानना आपके लिए अतियावश्यक है। इसलिए प्यारे दोस्तों जयोतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक अवश्य देखना प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे ये जोतिश कार्यक्रम आपको बहुत अधिक काम आने वाला है प्यारे दोस्तों कर रख लीजिए मैं फुल गारंटी के साथ कहता हूँ आज की ये भविश्यवानी कोई गलत सावित नहीं कर सकता है इसलिए प्यारे दोस्तों इस जोतिश कार्यक्रम को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दे बहुत महनत आपके लिए करता हूँ और इस प्रकार की ज्यानवर्धक ज्योतिश कार्यक्रम आपके लिए तैयार करता हूँ, जिसमें मुझे बहुत मेहनत करना पड़ता है। इसलिए ज्योतिश कार्यक्रम को लाइक तो करना बनता है और प्रभु श्री राम के सभी सच्चे भक्त नीचे दिये गए। कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से, सच्चे श्रद्धा भाव से बिना संकोच किये। पांच बार जय श्री राम, जय श्री राम अवश्य लिखें। प्रभु श्री राम का आशीरवाद आपके एवं आपके पूरे परिवार के उपर हमेशा बना रहेगा। साथ ही, प्यारे दोस्तों, आपके परिवार के उपर कभी कोई संकट नहीं आएगा, तो अगले साथ दिनों के अंदर आपके जीवन में बहुत बड़ा टहल का मचाने वाला है। क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपका कुंडली में कार्य सिध्ध योग, अमृत सिध्ध योग और दो राज्य योग बन चुका है। इसलिए प्यारे दोस्तों, अब आपको जो बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है, सुनकर आस पडोस के लोगों में खलबली मच जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपको यह बताते हुए हमें भी बहुत खुशी महसूस हो रहा है, कि अब आपके संघर्ष के दिन बीच चुके हैं, आपके सभी प्रयास असफल होने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, पिछले समय लोग आपका मान सम्मान नहीं करते थे। आपके जीवन में पैसों को लेकर परिशानी लगा रहता था। पैसों की तंगी आपके जीवन में खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। और प्यारे दोस्तों, पैसों को लेकर घर में कई बार विवाद भी होते रहते थे लोगों की नजर में आपका मान सम्मान बिलकुल नहीं होता था लेकिन अब इतना अधिक पैसा आएगा कि दुश्मन का आप भी जुक कर कहीं का कि वह क्या नसीब है जी हाँ प्यारे दोस्तों इस बात पर आपको यकीन नहीं हो रहा होगा लेकिन प्यारे दोस्तों आप इस बात का यकीन मानिये कि आप बस यह तीन गलती बिलकुल मत किसी का उसके बाद मेरा कहां बात पत्थर का लकीर है जो की गलत नहीं हो सकता है जी हाँ प्यारे दोस्तों बात आप अपने जीवन में यह समय इन तीन गलतीयों को मत किसी का पहला आप आपको यह समय अपने वानी की मदुरता बनाकर रखना है अपना कर्म को अच्छा रखना है। आपको किसी के परती जलन का भावना नहीं रखता है और किसी से गाली ग्लॉज या पिर आपको गलत शब्दों से बात नहीं करना है। घमंड भी आपको बिलकुल नहीं करना है। अगर आप इस बात का ध्यान रखेंगे तो ऐसे ही आपकी किस्मत का आपके साथ मिलता रहेगा। आप जिस समय इस बात को भूल जाएंगे और इस गलती को कर देंगे तो प्यारे दोस्तों आपका किस्मत खराब भी हो जाएगा। यह एक ऐसा सच्चाई है जो कि आपको थोड़ा सा सुनकर दुख हुआ होगा। लेकिन प्यारे दोस्तों इस बात का सबसे ज्यादा ध्यान रखें। दूसरा जो गलती है वह यह है कि प्यारे दोस्तों अपने घर से आप संध्या के बाद पैसे धन दौलत बाहर ना करें। अगर ऐसी गलती आप करती हैं तो इसे आपके घर से जो माल लक्ष्मी होती है वह बाहर चली जाएगी। एक बात तो आप भी जानते होंगे कि धन दौलत को माल लक्ष्मी का दर्जा दिया जाता है। संध्या के बाद अपने घर से पैसे या फिर धन दौलत बाहर करने से घर से वह हमेशा के लिए बाहर चले जाती है। प्यारे दोस्तों आपके घर में धरिद्रता आने लगता है, नकारात्मक शक्ती बढ़ने लगता है, आपके लाभ के सारे रास्ते बंध हो जाती है तो इस बात का ध्यान रहे, अगला जो गलती है वह यह है कि प्यारे दोस्तों आपको कोई भिखारी, साधू, संत या फिर ब के कर्मों को बहुत चमक देगा तो इस बात का ध्यान रहे इसके उपरांत प्यारे दोस्तों अब चलिए जान लेते हैं कि आज का दिन आपके लिए कैसा रहेगा एक नजर डालते हैं आपकी राशिफल पर प्यारे दोस्तों सबसे पहले आपको यह समय यानि कि आज के दिन बहुत ही अच्छे अच्छे मौके मिलेंगे आज के दिन आप सबसे अलग करके दिखा पाएंगे और प्यारे दोस्तों आज तो आपको बहुत ही फाइदा भी होने वाला है अगर आपका पिछले समय से कोई भी चिंता है जो की चले आ रहा है वह भी यह समय दूर होगा मन को एक शांती मिलेगा आपको सुकून मिलेगा और प्यारे दोस्तों यहां तक कि आपका काम भी यश में पूरे होंगे आप अगर कुछ सोच रहे हैं तो वह भी संभव होगा आपको बता दें कि यह समय मिला चलकर आपके लिए बहुत अच्छा समय है अगर आप नौकरी करते हैं अगर उनमें आप प्रमोशन की चाहत रखती तो इनमें थोड़ा सा समय लग सकता है लेकिन यह सपना आपका पूरा होगा इस बात का आपको ध्यान रखना है कि आप पूरी इमानदारी के साथ काम किसी का किसी भी व्यक्ती को उदास मत करना हमेशा ही लोगों का आप यूं कहे तो प्यारे दोस्तों आशीरवाद प्राप्त करने का प्रयास कीजिए का और प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, इसमें व्यापार कर रहे लोग जो बिजनस करती हैं, उनके लिए भी समय बहुत अच्छा है, उनका मन चाहा उन्हें लाभ प्राप्त होगा, पढ़ाई करने की विद्यार्थियों के भी लंबे समय से चल रही, बस दूर होंगे, और यह समय आप चिंता मुक्त रहेंगे, और मेहनत करने में भी आप ध्यान दें, और प्यारे दोस्तों, आपको बताने की समय, जो लोग राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, उनको भी बहुत बड़ा मौका मिलने जा रहा है, यह समय आपको भी फाइदा होगा, किसी भी कारे को शुरू करना चाहती है, तो वह भी यश में आप कर पाएंगे, उनसे भी आपको लाभ मिलेगा, प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि इस समय में आपके मन का जो इच्छा है, वह पूरा होगा, लाभ आपको तो मिलेगा ही, साथ ही आपका मान सम्मान भी बढ़ने वाला है, प्यारे दोस्तों, यहां तक कि आप यह समय लोगों के बीच एक अलग ही निखार के साथ उभर कर आएंगे, प्यारे दोस्तों, आज आपको संतान पक्ष से भी खुशखबरी सुनने को मिलेगा, जिसे कि आप बहुत प्रसंद रहेंगे, आपका रुका पूरा नहीं हो पा रहा है, लेकिन अब आप चिंता ना करें, आपका हर सपना पूरा होगा, प्यारे दोस्तों, यह समय आपके लिए सबसे अच्छा और सबसे खास समय है, आप इस समय में अपने कुछ रुके हुए कारियों में भी थोड़ा सा महनत करके आप लाब को प्र प्रसन्नता होगा, प्यारे दोस्तों, इसके उपरांत यह समय आपका स्वास्थय भी बहतर रहेगा, आप अपने पिछले समय जो भी मुसीबत का सामना किये हैं, वह दूर होगा, यश में एक खानपान पर आपको अधिक ध्यान देना चाहिए, इसे ही आपका स्वास्थय बिगड़ भी जाता है, और प्यारे दोस्तों, आपको समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, आप यश में किसी भी वाद विवाद में ना पड़े, तो बहतर होगा किसी दूसरे व्यक्ति को अपने आप ही मामलों में आप ना पढ़ने दी, और ना ही किसी दूसरे के मा यात्रा के भी योग बन सकती है, और यह समय आपके लिए वह यात्रा शुभकारी साबित होगा, आप यश में अपने मन में सोचे हुए कारियों को लेकर परेशान जो चल रही थी, उन कारियों से भी आपको लाभ मिलेगा, और आपके मन का जो परेशानी है वह भी दूर हो अगर आप अपनी वाणी की मधुरता बना कर नहीं रखेंगे, तो वाद विवाद के भी योग बन सकती है, साथ ही उन में प्यारे दोस्तों आपका नुकसान भी होगा, तो इन बातों का ध्यान रखियेगा, और आज का जो दिन है वह आपके लिए खुशनुमा खुशनु तो इस ज्योतिश कार्यक्रम को एक लाइक करके चैनल पर नहीं है, तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, प्यारे दोस्तों, मिलते हैं अगले ज्योतिश कार्यक्रम में, तब तक के लिए धन्यवाद.